नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का जो हमारा वीडियो है वो एक सपने के अर्थ पर में आधारित है। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप सपने में ये देखते हैं कि आप भालू के साथ में खेल रहे हैं, भालू के साथ में आप मस्ती कर रहे हैं, तो इस सपने का क्या अर्थ होने वाला है? इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में क्या प्रभाव पड़ेगा? क्या कोई फ़ायदा होने वाला है या फिर कोई नुकसान होने वाला है? ये सपना आपके लिए क्या संकेत लेकर आया है? अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। परंतु उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आप जानते होंगे कि आप जब भी कोई सपना देखते हैं तो उस सपने का आपके जीवन से कोई ना कोई संबंध होता है। उस सपने को देखने के बाद सपने का प्रभाव जो है वो कभी आपके लिए अच्छा होता है तो कभी बुरा होता है। तो आज का स्वप्न आपके लिए बुरा होने वाला है। अगर आप सपने में भालू के साथ में मस्ती कर रहे हैं, भालू के साथ में अगर आप खेल कूद कर रहे हैं, उसके साथ में अगर आप कुछ हंसी मजाक कर रहे हैं, तो वो आपके लिए अशुभ यानी कि बहुत ज़्यादा बुरा होने वाला है। क्योंकि भालू जो है वो कोई टेडी बियर नहीं है, वो असली भालू है। और असली भालू यानी कि सामने में मौत को देखना, मौत के साथ में खिलवाड़ करना। तो इस सपने का यहाँ पर क्या अर्थ होगा वो सुनिएगा। दोस्तों, सपने का जो अर्थ है वो आपके लिए बुरा है। ये सपना आपको बता रहा कि आप आने वाले दिनों में जानबूझकर सब जानते हुए भी कोई बहुत बड़ी गलती करने वाले हैं। सारी बातें आपको पता है कि मैं जो ये काम करने वाला हूँ, इस काम का क्या फल मिलेगा। इस काम को करने के बाद नौकरी के क्षेत्र में, कारोबार के क्षेत्र में, पारिवारिक जीवन में, समाज में, प्रेम संबंध में, दाम्पत्य जीवन में, यानी कि जीवन के हर पार्ट में परेशानी हो सकती है, समस्या हो सकती है। ये जानने के बाद भी आप ये गलती करेंगे और उस गलती का परिणाम जो है वो आपको भोगना पड़ेगा। जैसे कि आपने मान लिया कि आप नौकरी कर रहे हैं, तो इस सपने को देखने के बाद आप नौकरी के क्षेत्र में कुछ ऐसा काम कर जाएंगे जिसका परिणाम आप जानते होंगे कि नौकरी के क्षेत्र में अगर मैं ये काम कर रहा तो ये काम मेरे लिए फ़ायदेमंद नहीं है। इस काम को करने के बाद मुझे परेशानी होगी, मुझे बॉस के साथ में, सीनियर के साथ में कुछ समस्या का सामना करना पड़ेगा, परंतु जानते बूझते हुए भी आप ये हरकत करेंगे। या फिर एक और उदाहरण लीजिए, आप एक व्यापारी हैं, आप खुद का कोई कारोबार करते हैं, तो कारोबार के क्षेत्र में आप ये जानेंगे कि मैं जो काम कर रहा, मैं जो स्टेप ले रहा, वो मेरे कारोबार के लिए बहुत बुरा है। ये काम करने के बाद कारोबार के क्षेत्र में नुकसान हो सकता है, मेरा कामकाज मंदा हो जाएगा, मेरा कामकाज बंद हो सकता है, कामकाज के क्षेत्र में आर्थिक नुकसान हो सकता है, आप ये जानेंगे, परंतु जानते हुए भी आप ऐसी हरकत कर जाएंगे जो कि आपके कामकाज को डुबा देगा। कामकाज के क्षेत्र में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। या फिर आप एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं तो इस सपने के बाद अपने सामाजिक जीवन में आप कुछ ऐसी हरकत कर जाएंगे जो कि आपके मान सम्मान को क्षति पहुंचाएगा। अपने समाज में जानते बूझते हुए भी आप कुछ ऐसा गलत काम कर जाएंगे जो कि आपके सामाजिक जीवन के लिए नुकसानदेह साबित होगा और वहाँ आपके मान सम्मान में, इज्जत में, प्रतिष्ठा में बहुत कमी हो जाएगी। यानी कि सब जानते हुए भी आप ऐसा करेंगे जो कि आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो ये सपना आपके लिए बहुत ज़्यादा अशुभ होगा। तो इस सपने को टालने का, सपने के प्रभाव को कम करने का एक उपाय है। अगर उपाय कीजिएगा तो फ़ायदे में रहिएगा। उपाय क्या है कि सपना देखने के बाद अगले दिन आपको महादेव की पूजा करनी है। इस सपने के बारे में आपको महादेव को बता देना है। अगर आप ये करते हैं तो समस्या का समाधान हो जाएगा और परेशानी जो है वो या तो बहुत कम होगी या फिर नहीं होगी। दर्शकों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।